नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बिहार का करंट अफेयर का इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस करेंगे। इसमें कौन कौन से पॉइंट को डिस्कस किया जाएगा, तो सरकार का आगामी लक्ष्य, विभिन्न पोर्टल एवं ऐप, विभिन्न रिपोर्ट एवं रैंकिंग में बिहार का स्थान से संबंधित सभी पॉइंट को डिस्कस किया जाएगा केवल एक वीडियो में, जो आपके आगे आने वाले 67th BPSC और सीडीपीओ एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। जो आपके Bihar Special जो करंट अफेयर बच गया है उसे प्रयास किया जाएगा, दो से तीन वीडियो आपके कंप्लीट करने का प्रयास किया जाएगा। साथ ही जो बिहार का जनगणना है उसे एक स्पेशल वीडियो में अपलोड किया जाएगा एग्जाम से दो दिन पहले, ताकि अभी देखिएगा तो भूल जाइएगा और एग्जाम के दो दिन पहले देखिएगा और एक दो बार रिवीजन कर लीजिएगा तो आपको याद भी रहेगा। और इसका पीडीएफ Telegram group से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो आइए देखते हैं पहला पॉइंट, बिहार सरकार का आगामी लक्ष्य बिहार बजट 2022-23 एवं 2021-22 के अनुसार। तो इसमें पहला है, एक साइड आपके विषय है और एक साइड लक्ष्य वर्ष है। तो बिहार में सिंगल यूज प्लास्टिक को समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया है। तो कब तक समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया है? तो 1 जुलाई 2022 तक जो है बिहार में सिंगल यूज प्लास्टिक को समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया है। मनरेगा के तहत 25 करोड़ मानव दिवस सृजित करने का लक्ष्य रखा गया है। तो कब तक रखा गया है? 2022-23 तक जो है मनरेगा के तहत 25 करोड़ मानव दिवस सृजित करने का लक्ष्य रखा गया है। मनरेगा के तहत 2 करोड़ पौधारोपण करने का लक्ष्य जीविका के सहयोग से दीदी की पौधाशाला योजना के तहत, जीविका के सहयोग से दीदी की पौधाशाला योजना के तहत जो है मनरेगा के तहत 2 करोड़ पौधारोपण करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है? तो 2022-23 तक रखा गया है। मुख्यमंत्री ग्राम संपर्क योजना के अंतर्गत 6000 किलोमीटर नए ग्रामीण सड़कों का निर्माण करने का लक्ष्य रखा गया है, 2022-23 तक रखा गया है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत बिहार में जो है 2500 किलोमीटर नए ग्रामीण सड़कों का निर्माण करने का लक्ष्य रखा गया है, 2022-23 तक रखा गया है। विष्णुपद मंदिर, विष्णुपद मंदिर के पास फल्गु नदी में रबर डैम को पूर्ण करने का लक्ष्य रखा गया है, तो अगस्त 2022 तक। ये कहाँ पर है? तो गया में स्थित है। विष्णुपद मंदिर के पास जो है फल्गु नदी में रबर डैम बन रहा है, तो रबर डैम को पूरा करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है? तो अगस्त 2022 तक रखा गया है। विष्णुपद मंदिर के सामने फल्गु नदी में पूरे वर्ष जल की उपलब्धता सुनिश्चित करने का लक्ष्य रखा गया है, अक्टूबर 2023 तक। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। विष्णु मंदिर के सामने फल्गु नदी में पूरे वर्ष जो है जल की उपलब्धता सुनिश्चित करने का लक्ष्य रखा गया है, अक्टूबर 2023 तक। ऊपर वाला क्या था? विष्णुपद मंदिर के पास फल्गु नदी में रबर डैम को पूर्ण करने का लक्ष्य रखा गया है, अगस्त 2022 रखा गया है।
आत्मनिर्भर बिहार के सात निश्चय टू के सातों लक्ष्यों को प्राप्त करने का समय सीमा 2025 तक रखा गया है। 2025 तक रखा गया है। आत्मनिर्भर बिहार के सात निश्चय टू के सातों लक्ष्यों को प्राप्त करने का समय सीमा रखा गया है। 2025 तक आपके पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। पटना मेट्रो रेल परियोजना का कार्य पूर्ण करने का लक्ष्य रखा गया है तो सितंबर 2024 तक रखा गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पटना मेट्रो रेल परियोजना का कार्य पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है सितंबर 2024 तक। बिहार के सड़क दुर्घटनाओं में 50% तक की कमी लाने हेतु लक्ष्य रखा गया है 2030 तक। बिहार के सड़क दुर्घटनाओं में जो है 50% तक की कमी लाने हेतु लक्ष्य रखा गया है 2030 तक लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट है शत प्रतिशत साक्षरता प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है 2030 तक। शत प्रतिशत साक्षरता प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है 2030 तक। उच्च शिक्षा के लिए 50% सकल नामांकन अनुपात हासिल करने का लक्ष्य रखा गया है 2035 तक। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उच्च शिक्षा के लिए 50% उच्च शिक्षा के लिए ध्यान रखिएगा, उच्च शिक्षा के लिए जो है 50% सकल नाम, नामांकन अनुपात हासिल करने का लक्ष्य रखा गया है 2035 तक रखा गया है। बिहार के हर घर में प्रीपेड मीटर लगाने का लक्ष्य रखा गया है मार्च 2025 तक लक्ष्य रखा गया है कि बिहार के हर घर में जो है प्रीपेड मीटर लगाने का लक्ष्य रखा गया है मार्च 2025 तक। पटना के बहुत से इलाके में लगा दी लगा भी दिया गया है। नेक्स्ट है बिहार सड़क शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य हासिल करने का लक्ष्य रखा गया है 2040। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बिहार सरकार जो है शून्य कार्बन, बिहार सरकार जो है शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य हासिल करने का कब तक रखा है? 2040 तक रखा है। बिजली खपत का 10% सोलर ऊर्जा से प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है तो 2023 तक, कब तक? 2023 तक रखा है। पश्चिमी कोसी नहर परियोजना के कार्य को पूर्ण करने का लक्ष्य रखा गया है मार्च 2023 तक। पश्चिमी कोसी नहर परियोजना के कार्य को जो है पूर्ण करने का लक्ष्य रखा गया है मार्च 2023 तक रखा गया है। बिहार के निर्यात को, बिहार के निर्यात को जो है 20 गुना बढ़ाकर देश के कुल निर्यात का 10% करने का लक्ष्य रखा गया है कब तक? 2025 तक रखा गया है। हेपेटाइटिस को पूरी तरह से ख़त्म करने का लक्ष्य रखा गया है तो कब तक रखा गया है? 2030 तक बोला गया है कि हेपेटाइटिस को पूरी तरीके से समाप्त कर दिया जाएगा। एड्स को समाप्त करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है? तो 2030 तक जो है एड्स को समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया है कि बिहार से जो है 2030 तक एड्स को पूरी तरीके से समाप्त कर दिया जाएगा।
टीबी टीबी को पूरी तरीके से ख़त्म करने का लक्ष्य कब निर्धारित किया गया है? तो 2025 निर्धारित किया गया है कि टीबी को जो है पूरी तरीके से बिहार से बिहार से कब तक समाप्त कर दिया जाएगा? 2025 तक आपके समाप्त कर दिया जाएगा। नेक्स्ट है राजगीर और बोधगया को 24 घंटे सौर ऊर्जा से बिजली की आपूर्ति करने का लक्ष्य रखा गया है जून 2023 से। राजगीर राजगीर और बोधगया, ध्यान रखिएगा, राजगीर और बोधगया दोनों आपके पर्यटक स्थल है। राजगीर और बोधगया को 24 घंटे सौर ऊर्जा से बिजली की आपूर्ति करने का लक्ष्य रखा गया है जून 2023 से। नेक्स्ट पॉइंट है वर्ष 2021-22 में बिहार के विभिन्न विभाग द्वारा शुरू किए गए ऐप और पोर्टल के बारे में समझिए। यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है इस बार बीपीएससी में, तो देख लीजिए। एक साइड आपके ऐप और पोर्टल है, जारीकर्ता किसके द्वारा जारी किया गया और उस जो पोर्टल था उसका जारी करने का उद्देश्य क्या था उसके बारे में समझना है। तो पहला है इंद्रब्रज ऐप, किसके द्वारा जारी किया गया है इंद्रब्रज ऐप? तो आपदा प्रबंधन विभाग के द्वारा जारी किया गया है और इसका उद्देश्य है कि 20 किलोमीटर दायरे में बिजली गिरने के कम से कम 40 मिनट पहले आपकी चेतावनी इस ऐप के माध्यम से मिल जाती है। इंद्रब्रज ऐप जो है किसके द्वारा जारी किया गया है? तो आपदा प्रबंधन विभाग के द्वारा जारी किया गया है और किस लिए? तो 20 किलोमीटर दायरे में बिजली गिरने के कम से कम 40 मिनट पहले चेतावनी के लिए जो है इंद्रब्रज ऐप को जारी किया। नेक्स्ट है परिमार्जन पोर्टल के बारे में समझिए। तो परिमार्जन पोर्टल क्या है? तो सबसे पहले जो परिमार जो परिमार्जन पोर्टल है जारी किसके द्वारा किया गया है? तो राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा जारी किया गया है। ये लगातार चर्चा में बना हुआ है, इसे ध्यान से याद रखिएगा। इसके माध्यम से भूधारी रैयत डिजिटलाइज्ड जमाबंदी पंजियों के सुधार के लिए ऑनलाइन आवेदन के माध्यम से शिकायत दर्ज करा सकते हैं परिमार्जन पोर्टल के माध्यम से। नेक्स्ट है शिक्षा विभाग के द्वारा जारी किया गया है विद्या वाहिनी मोबाइल ऐप। तो आपसे पूछा जाएगा विद्या वाहिनी मोबाइल ऐप किसके द्वारा जारी किया गया है? तो शिक्षा विभाग के द्वारा जारी किया गया है। वर्ग एक से बारह तक की पाठ्य पुस्तक को बच्चों को ऑनलाइन उपलब्ध कराया गया है विद्या वाहिनी मोबाइल ऐप के माध्यम से। Bihar career portal, Bihar career portal किसके द्वारा जारी किया गया है? तो शिक्षा विभाग के द्वारा जारी किया गया है बिहार बिहार कैरियर पोर्टल को। और इसका उद्देश्य क्या है? तो माध्यमिक, उच्च माध्यमिक कक्षाओं के छात्र छात्राओं के कैरियर काउंसलिंग के लिए जो है बिहार कैरियर पोर्टल को लॉन्च किया गया है। इसे दोबारा देखिएगा, बिहार कैरियर पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो शिक्षा विभाग के द्वारा। और इसका उद्देश्य क्या है? माध्यमिक, ध्यान रखिएगा, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक कक्षाओं के छात्र छात्राओं के कैरियर काउंसलिंग के लिए आपके बिहार कैरियर पोर्टल को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है e Sanjeevani app. E Sanjeevani app किसके द्वारा जारी किया गया है? तो स्वास्थ्य विभाग के द्वारा जारी किया गया है। लोगों को घर बैठे निःशुल्क चिकित्सीय परामर्श उपलब्ध कराने के लिए जो है ई संजीवनी ऐप को जारी किया गया है। सुविधा सुविधा ऐप किसके द्वारा जारी किया गया है? सुविधा ऐप तो ऊर्जा विभाग के द्वारा जारी किया गया है सुविधा ऐप को। और ये क्या है, इसके इसका उद्देश्य क्या है? तो वितरण कंपनियों द्वारा उपभोक्ताओं को विभिन्न प्रकार के सेवाओं जैसे कि नया बिजली कनेक्शन, ऑनलाइन बिल भुगतान करना, बिजली चोरी सूचना, शिकायत दर्ज इत्यादि सुविधाएं दिया जाता है सुविधा ऐप के माध्यम से। तो दोबारा देख लीजिएगा, जो सुविधा ऐप है किसके द्वारा जारी किया गया है? तो ऊर्जा विभाग के द्वारा जारी किया गया है। वितरण कंपनियों द्वारा जो है उपभोक्ताओं को विभिन्न प्रकार के सेवाएं जैसे कि नया बिजली कनेक्शन, ऑनलाइन बिजली बिल भुगतान करना, बिजली चोरी सूचना, शिकायत इत्यादि दर्ज जो है सुविधाएं सुविधा जो ऐप है ये प्रदान करता है। उसके बाद नेक्स्ट है सेवा समाधान वेब पोर्टल। सेवा समाधान वेब पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा लॉन्च किया गया है। राज्य सरकार के नियमित सरकारी सेवाओं के मामलों तथा सेवानिवृत्ति कर्मियों के सेवांत लाभ भुगतान की शिकायतों की प्रभावी एवं समय समयबद्ध निराकरण होगा किसके माध्यम से? सेवा समाधान वेब पोर्टल के माध्यम से सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा जारी किया गया है। नेक्स्ट है कॉमन सोशल रजिस्ट्री पोर्टल किसके द्वारा जारी किया गया है? तो वित्त विभाग के द्वारा जारी किया गया है कॉमन सोशल रजिस्ट्री पोर्टल। इसका उद्देश्य है बिहार बजट 2022-23 में इसे विकसित करने की घोषणा की गई है और इससे प्रत्येक परिवार को प्राप्त होने वाली सरकारी लाभ की सूचना सभी विभागों के सभी विभागों के लाभुकों के निर्बंधन हेतु एक कॉमन प्लेटफॉर्म होगा। इसे दोबारा देखिएगा, कॉमन सोशल रजिस्ट्री पोर्टल किसके द्वारा जारी किया गया? तो वित्त विभाग के द्वारा जारी किया जाएगा और बिहार बजट 2022-23 में इसे विकसित करने की घोषणा की गई है। इससे प्रत्येक परिवार को प्राप्त होने वाली सरकारी लाभ की सूचना सभी विभागों के लाभुकों के निर्बंधन हेतु एक कॉमन पोर्टल आपके होगा। ठीक है, उसके बाद दृष्टि ऐप, जो दृष्टि ऐप है किसके द्वारा जारी किया गया है? तो जल संसाधन विभाग के द्वारा जारी किया गया है। इस विभाग के द्वारा जो है राज्य में चल रही विभिन्न परियोजनाओं की मॉनिटरिंग की जाएगी दृष्टि ऐप के माध्यम से। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जल संसाधन विभाग के द्वारा जारी किया गया है और इस विभाग के द्वारा जो है राज्य में चल रही विभिन्न परियोजनाओं की मॉनिटरिंग की जाएगी। नेक्स्ट है चक्र मोबाइल ऐप किसके द्वारा जारी किया गया है? तो बिहार पुलिस के द्वारा जारी किया गया है। बिहार के सभी अपराधियों का डाटाबेस उपलब्ध कराने हेतु जो है जारी किया गया है चक्र मोबाइल ऐप और वर्तमान में जो है इस ऐप पर चार से पाँच लाख अपराधियों का डाटा भी उपलब्ध है चक्र मोबाइल ऐप पर।
ई निश्चय पोर्टल किसके द्वारा जारी किया गया है? ई निश्चय पोर्टल तो पंचायती राज विभाग के द्वारा जो है ई निश्चय पोर्टल को जारी किया गया है। और इसका उद्देश्य क्या है? हर घर नल, हर घर नल, हर घर नल जल और गली नाली पक्कीकरण योजना से संबंधित सभी प्रकार की शिकायतें दर्ज कराने के लिए। दोबारा देखिएगा, ई निश्चय पोर्टल, ई निश्चय पोर्टल जो है पंचायती राज विभाग के द्वारा लॉन्च किया गया है और इसका उद्देश्य है कि हर घर नल जल और गली नाली पक्कीकरण योजना से संबंधित सभी प्रकार की शिकायतें दर्ज करने के लिए जो है ई निश्चय पोर्टल को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है hit Covid app. Hit Covid app किसके द्वारा जारी किया गया है? तो स्वास्थ्य विभाग के द्वारा जारी किया गया है। इलेक्ट्रॉनिक्स विकास निगम द्वारा इसे विकसित किया गया है और जारी किया गया है स्वास्थ्य विभाग के द्वारा। इसका उद्देश्य क्या है? तो राज्य में होम आइसोलेशन में रहने वाले कोविड उन्नीस रोगियों की निगरानी और ट्रैकिंग के लिए लॉन्च किया गया है हिट कोविड ऐप को। नेक्स्ट है अनमोल ऐप किसके द्वारा जारी किया गया है? तो स्वास्थ्य विभाग के द्वारा जारी किया गया है। किस लिए जारी किया गया, इसका उद्देश्य क्या है? तो मातृत्व एवं शिशु स्वास्थ्य सेवाओं की मॉनिटरिंग करने के लिए जो है अनमोल ऐप को जारी किया गया है। नेक्स्ट है ई लॉट्स पोर्टल किसके द्वारा जारी किया गया है? बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के द्वारा जारी किया गया है। इसका उद्देश्य है कि पहली से बारहवीं कक्षा की पुस्तकें इस पोर्टल पर ऑनलाइन उपलब्ध रहेगी। यह एक प्रकार शिक्षकों और विद्यार्थियों का ई पुस्तकालय है। इस पोर्टल से कक्षा एक से बारह तक के विद्यार्थियों की ऑनलाइन पढ़ाई को बढ़ावा मिलेगा ई लॉट्स पोर्टल के माध्यम से। नेक्स्ट है भारत सरकार के विभिन्न रिपोर्ट रैंकिंग में बिहार के बारे में समझिए। तो पहला आपके इधर एक साइड आपके रिपोर्ट इंडेक्स है, जारी करता किसके द्वारा जारी किया गया, बिहार का स्थान प्रदर्शन और प्रथम स्थान किसे मिला। तो पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2021 किसके द्वारा जारी किया गया है? तो पब्लिक अफेयर्स सेंटर बेंगलुरु के द्वारा जारी किया गया है। पब्लिक अफेयर्स सेंटर बेंगलुरु के द्वारा जारी किया गया है। इसमें बिहार को सत्रहवां स्थान दिया गया है और बड़े राज्यों में केरल को पहला स्थान दिया गया है। लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2021 किसके द्वारा जारी किया गया है? तो वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के द्वारा जो है लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2021 जारी किया गया है। बिहार को इसमें उन्नीसवां स्थान दिया गया है और पहला स्थान गुजरात को मिलता है। नेक्स्ट है IPF, IPF smart policing index 2021, IPF smart policing index 2021 किसके द्वारा जारी किया गया है? तो इंडियन पुलिस फाउंडेशन के द्वारा जारी किया गया है। इसमें बिहार को जो है उनतीसवां स्थान मिलता है, अंतिम स्थान मिलता है और पहला स्थान आंध्र प्रदेश को मिलता है आईपीएफ स्मार्ट पुलिसिंग इंडेक्स 2021 में।
नेक्स्ट है टॉप दस पुलिस स्टेशनों की सूची के बारे में देखिए। तो ये किसके द्वारा जारी किया गया है? तो गृह मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है। इसमें दसवां स्थान रामपुर चौराम थाना को दिया गया है, जो अरवल बिहार में स्थित है। और पहला स्थान सदर बाजार पुलिस स्टेशन नई दिल्ली को दिया गया है। टॉप दस पुलिस स्टेशनों की सूची में जो है पहला स्थान किसे मिला है? तो सदर बाजार पुलिस स्टेशन नई दिल्ली को मिलता है। और दसवां स्थान जो है रामपुर चौराम थाना अरवल बिहार को दिया जाता है। राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक किसके द्वारा जारी किया गया है? तो नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया है। सबसे ज़्यादा गरीब जो है बिहार राज्य है और यहाँ के 51.91 लोग जो हैं गरीब हैं। सौ में से जो है 51.91 लोग जो हैं गरीब हैं। सबसे कम गरीब कहाँ पर हैं? तो केरल राज्य में सबसे कम गरीब हैं। सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक 2020-21, सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक 2020-21 कौन जारी करता है? नीति आयोग जारी करता है। इसमें सबसे अंतिम स्थान बिहार को दिया गया है सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक 2020-21 में, और पहला स्थान केरल को दिया गया है और बिहार का स्कोर बावन रहा था। नेक्स्ट है भारत नवाचार सूचकांक टू जीरो दो हज़ार बीस, इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 कौन जारी करता है? तो नीति आयोग के द्वारा जारी किया जाता है और एक प्राइवेट संस्था के साथ में मिलकर जारी किया जाता है। इसमें बड़े राज्यों में सबसे अंतिम स्थान बिहार को दिया जाता है और इसमें कर्नाटक केवल राज्यों में जो है राज जो राज्य है उसमें पहला स्थान किसे मिलता है? कर्नाटक को दिया जाता है। राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश में सम्मिलित रूप से प्रथम स्थान आपके दिल्ली दिल्ली को मिलता है और केवल राज्यों में पहला स्थान किसे मिलता है? कर्नाटक को मिलता है। अगर राज्य और केंद्र शासित प्रदेश को दोनों को मिला दिया जाए तो पहला स्थान किसे मिलता है? तो दिल्ली को दिया गया है। नेक्स्ट है इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 कौन जारी करता है? तो टाटा ट्रस्ट द्वारा जारी किया गया है। इसमें बिहार को तेरहवां स्थान दिया गया है और पहला स्थान महाराष्ट्र को मिला था। ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 कौन जारी किया है? तो आवास एवं शहरी मंत्रालय के द्वारा जो है ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 जारी किया गया है। बड़े शहरों में पटना का स्थान तैंतीसवां है। छोटे शहरों में सबसे खराब प्रदर्शन किसका है? तो मुजफ्फरपुर का है। बड़े शहरों में प्रथम स्थान बेंगलुरु को है और छोटे शहरों में प्रथम स्थान शिमला को दिया गया है। नगर पालिका प्रदर्शन सूचकांक 2020 किसके द्वारा जारी किया गया है? तो आवास एवं शहरी मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है। इसमें जो है पटना नगर निगम को सोलहवां स्थान दिया गया है। नगर पालिका प्रदर्शन सूचकांक 2020 में प्रथम स्थान जो है इंदौर नगर पालिका को दिया गया है मिलियन से अधिक जनसंख्या वाले में। नेक्स्ट है चौथा राज्य स्वास्थ्य सूचकांक, चौथा राज्य स्वास्थ्य सूचकांक कौन जारी किया है? तो नीति आयोग जारी करता है। बिहार का स्थान अठारहवां होता है, अंतिम अंतिम से दूसरा, अंतिम से दूसरा, और कुल कितना स्कोर मिलता है? तो इकतीस स्कोर मिलता है। चौथा राज्य स्वास्थ्य सूचकांक में बिहार को नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया है और इसमें बड़े राज्यों में पहला स्थान केरल को दिया जाता है। तीसरा खाद्य तीसरा राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2020-21, तीसरा राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2020-21 किसके द्वारा जारी किया गया है? तो फसाई के द्वारा जारी किया गया है। बड़े राज्यों में अंतिम स्थान बिहार को मिलता है, बीसवां स्थान दिया जाता है और बड़े राज्यों में पहला स्थान जो है गुजरात को मिलता है। तीसरा राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2020-21 में कौन जारी करता है? तो फसाई जारी करता है। नेक्स्ट है आधारभूत साक्षरता गणना पर आधारित सूचकांक। आधारभूत साक्षरता और गणना पर सूचकांक कौन जारी करता है? तो इंस्टीट्यूट फॉर कंप्यूटिव कंप्यूटिवनेस कौन जारी करता है? इंस्टीट्यूट फॉर कंप्यूटिवनेस के द्वारा जारी किया जाता है। इसका उच्चारण कर लीजिएगा आप लोग। और इसमें सबसे अंतिम स्थान बिहार को दिया जाता है और जो पहला स्थान है पश्चिम बंगाल को दिया जाता है आधारभूत साक्षरता और गणना पर सूचकांक में। नेक्स्ट है champions of change delta ranking. Champions of change delta ranking किसके द्वारा जारी किया गया? नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया है। इसमें दूसरा स्थान मुजफ्फरपुर को मिलता है, तीसरा स्थान औरंगाबाद को, चतुर्थ स्थान बांका को, पांचवा स्थान शेखपुरा को, पहला स्थान दुमका जिला झारखंड को मिलता है। नेक्स्ट है बुजुर्गों के जीवन गुणवत्ता सूचकांक किसके द्वारा जारी किया गया है? तो प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद के द्वारा जारी किया गया है। इसमें बिहार का स्थान तीसरा है, इक्यावन पॉइंट आठ दो स्कोर मिला है बिहार को। इसमें पहला स्थान आपको राजस्थान को मिलता है, पहला स्थान आपके राजस्थान को मिलता है। नेक्स्ट है वर्ष 2021-22 में बिहार सरकार द्वारा लाई गई नई नीति एवं विधेयक के बारे में एक बार देख लीजिए। वर्ष 2021-22 में बिहार सरकार द्वारा लाई गई नई नीति और विधेयक के बारे में यहाँ पर समझिए। पहला है नई नीति के बारे में बिहार नगरपालिका अध्यादेश 2022, बिहार नगरपालिका अध्यादेश दो हज़ार दो हज़ार बाईस जो राज्यपाल अध्यादेश किस आर्टिकल के तहत जारी करते हैं? तो 213 के तहत और राष्ट्रपति 123 के तहत, ठीक है। तो बिहार नगरपालिका अध्यादेश 2022 के बारे में समझिए। तो इसके तहत जो है नगर निकायों के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चयन जनता के प्रत्यक्ष निर्वाचन की रीति के करने के लिए संशोधित किया गया। इस क्वेश्चन को पूछा जा सकता है आपसे बीपीएससी के द्वारा, वेरी इंपॉर्टेंट है। बिहार नगरपालिका अध्यादेश 2022 क्या है? तो इसके तहत जो है नगर निकायों के अध्यक्ष, नगर निकायों के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चयन जो है जनता के प्रत्यक्ष निर्वाचन की रीति के कारणों के लिए संशोधन किया गया है। मतलब कि अब जो है अगर ये संशोधन लागू अध्यादेश जारी हो गया है तो एक तरीके से लागू ही हो जाएगा जब इसे विधानसभा पारित कर देगी। तो तो इसमें बोला क्या गया कि जो आपके नगर निकाय के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष हैं उनका चुनाव सीधे जनता करेगी, कहने का मतलब ये है। नेक्स्ट है बिहार शहरी आयोजन तथा विकास विधेयक 2022, ये क्या है? तो इस विधेयक के तहत जो है सरकारी प्राधिकार की ओर से होने वाली जमीन अधिग्रहण में भूस्वामित्व की सहमति की बाध्यता समाप्त कर दी गई है। इससे पहले शहरी विकास के लिए जमीन अधिग्रहण के समय 80% जमीन पर जमीन मालिकों की सहमति अनिवार्य थी, अब ये जो सहमति है उसे समाप्त कर दिया जाएगा। नेक्स्ट है बिहार राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग विधेयक 2022 के बारे में समझिए। यह भी विधेयक है, ठीक है। इसके तहत जो है इस विधेयक के अध्यक्ष के लिए अधिकतम उम्र सीमा 75 वर्ष और सदस्यों के लिए उम्र सीमा 70 वर्ष तक की गई है। दोबारा देखिएगा, बिहार राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग विधेयक 2022, इसके तहत जो है आयोग के अध्यक्ष के लिए अधिकतम उम्र सीमा 75 वर्ष और जो मेंबर होंगे उनके लिए 70 वर्ष निर्धारित किया गया है। नेक्स्ट है ऑक्सीजन उत्पादन प्रोत्साहन नीति 2022, राज्य में चिकित्सीय प्रयोजनों के लिए ऑक्सीजन के उत्पादन में तेजी लाना। नेक्स्ट है इथेनॉल उत्पादन नीति 2021 के बारे में समझिए। तो राज्य में उद्योगों की स्थापना कर जो है प्राकृतिक संसाधनों का अधिकतम मूल्यवर्धन करना, राजस्व उत्पन्न करना एवं रोजगार सृजित करना। इसके तहत बिहार में जो है एक सौ इक्यावन इथेनॉल इकाइयाँ लगाई जाएगी इथेनॉल उत्पादन प्रोत्साहन नीति 2021 के तहत। पेयजल उपभोक्ता शुल्क नीति 2021, नल जल योजना को नल जल योजना को जो है संवेदकों द्वारा पाँच वर्षीय रख रखाव की अवधि समाप्त हो जाने के बाद उसका रख रखाव शहरी स्थानीय निकाय को दिया जाएगा पेयजल उपभोग शुल्क नीति 2021 के माध्यम से। उसके बाद नेक्स्ट है बिहार खनिज संशोधन नियमावली 2021 के बारे में देखिए। तो इसमें क्या है कि अवैध खनन, परिवहन एवं भंडारण को रोकने, इसमें संलिप्त व्यक्तियों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई हेतु सख्त दंडात्मक प्रावधान किया गया है। बिहार पहला राज्य है जिसने इस तरह के नियम को अधिसूचित किया है बिहार खनिज संशोधन नियमावली 2021 के तहत। नेक्स्ट है बिहार स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय अधिनियम 2021 के बारे में देखिए। इसमें क्या है तो चिकित्सा शिक्षा के विकास को बढ़ावा देने के उद्देश्य से राज्य में जो है स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय की स्थापना करना। तो जो आपकी नीति है इसमें क्या है बिहार स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय अधिनियम 2021, तो इसके तहत जो है इसका उद्देश्य क्या है तो चिकित्सा शिक्षा के विकास को बढ़ावा देने के उद्देश्य से जो है राज्य में स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय की स्थापना करना। नेक्स्ट है बिहार तकनीक सेवा आयोग संशोधन विधेयक 2021 के बारे में समझिए। तो इसका जो उद्देश्य है कि इस संशोधन के अनुसार जो है तकनीकी सेवा आयोग के अध्ययन का कार्यकाल जो है तीन वर्ष या अधिकतम सत्तर वर्ष किया गया है। दोबारा देखिएगा, बिहार तकनीक सेवा आयोग संशोधन विधेयक 2021, इस संशोधन के अनुसार जो है तकनीकी सेवा आयोग के अध्ययन का कार्यकाल तीन वर्ष या अधिकतम सत्तर वर्ष किया गया है। एक बार चेक कीजिएगा, इसमें अध्ययन होगा या अध्यक्ष होगा, चेक कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है बिहार राज्य आर्द्र भूमि प्राधिकरण 2020। इसका उद्देश्य है भारत सरकार के आर्द्र भूमि संरक्षण एवं प्रबंधन नियम 2017 के तहत लाया गया है बिहार राज्य आर्द्र भूमि प्राधिकरण 2020। नेक्स्ट है बिहार कृषि निवेश प्रोत्साहन नीति 2020। कृषि व्यवसाय क्षेत्र में निवेश को प्रोत्साहित और सुगम करने के लिए इस नीति के माध्यम से जो है नई कृषि प्रसंस्करण इकाइयों की स्थापना एवं कृषि प्रसंस्करण के क्षेत्र में समग्र विकास करना जो है बिहार कृषि निवेश प्रोत्साहन नीति 2020 का उद्देश्य है, ठीक है। उसके बाद देखिए बिहार का जो भी करंट अफेयर बचा हुआ है उसे प्रयास किया जाएगा कि दो से तीन वीडियो में आपके समाप्त कर दिया जाएगा, ठीक है। तब तक इतना आप लोग वीडियो को देख लिए हैं। आपको वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, और अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगता है तो वीडियो अपने दोस्तों में शेयर आप सभी लोग जरूर कीजिएगा, ठीक है। Thank you.